प्यारी साध संगत जी, प्यार से कहिए Dhan Nirankar ji. आज का हमारा vichar है कि एक को जानो, एक को मानो, एक हो जाओ। आओ प्यारी साध संगत जी, कि अक्सर हजूर बाबा सदगुरु महाराज जी कहते थे कि एक को जानो, एक को मानो, एक हो जाओ, वननेस जरूरी है। आओ प्यारी साध संगत जी, ये वननेस क्या है? एकत्व, यानी एकत्व, हम एक हो जाएं। अब एक हो जाना यानी संसारिक दृष्टि से तो डिफरेंट डिफरेंट सा लगता है, लेकिन प्यारी साध संगत जी, यदि हम आध्यात्मिक तरीके से देखें तो ये जो परमात्मा है ये एक है, गॉड इज़ वन। और इसके डिफरेंट डिफरेंट नाम भिन्न भिन्न देशों में भिन्न भिन्न प्रकार से इसे पुकारा जाता है। जैसे हमारी इंडिया में किसी को रामपाल कह के पुकारा जाता है, तो किसी को अलाउद्दीन, किसी को मोहम्मद दीन, किसी को श्यामलाल, किसी को रामपाल, किसी को राजा राम। आओ प्यारी साध संगत जी, यानी पांच तत्व के पुतले हैं, लेकिन डिफरेंट डिफरेंट नामों से पुकारे जा रहे हैं। आओ प्यारी साध संगत जी, लेकिन एक इनको चलाने वाली जो शक्ति है, जो इटरनल पावर है, वो एक है। जिस प्रकार से लाइटों में लाइटें हम जब लगाते हैं तो सौ बल्ब जलते हैं, लेकिन उन सौ बल्बों को प्रकाशित करने वाली जो इलेक्ट्रिसिटी होती है वो एक होती है। आओ प्यारी साध संगत जी, कहने का तात्पर्य क्या है? गॉड एक है, निरंकार शक्ति परम ज्योत स्वरूप परमात्मा ये एक है कि एकम ब्रह्म द्वितीय नास्ति। हे लोगों, एक ही ईश्वर है, कोई दूसरा नहीं है। यही सारी चेतनताओं में यही चल रहा है। तो प्यारी साध संगत जी, आध्यात्मिक तौर से हम सब एक परमात्मा के संतान हैं। हम, हमारा पिता, हमारा गॉड, हमारा ईश्वर, हमारा खुदा, हमारा भगवान, वो एक इलाही पावर है। हम सबकी उसकी इबादत करते हैं, चाहे किसी किसी प्रकार से नाम लेकर के हम आस्था करते हैं, लेकिन हम उसी के संतान हैं। तो प्यारी साध संगत जी, अक्सर हुजूर इशारा देते थे कि इंसान एक को जानो, एक को मानो, एक हो जाओ, यानी एक के साथ यदि एक हो गए हम तो प्यारी साध संगत जी फिर हमारा पार उतारा हो जाएगा। क्योंकि मनुष्य जन्म अंत की सीढ़ी फिसल गई तो वारी गई, कहे अवतार चौरासी वाली करी कमाई सारी गई। आओ प्यारी साध संगत जी, कह रहे इंसान ये जो तेरा जीवन है ना, मनुष्य योनि, ये बहुत ही उत्तम योनि है, ये लास्ट वारी है। यदि अब भी तू परमात्मा को प्राप्त ना कर पाया तो फिर चौरासी में भटकना पड़ेगा। आओ प्यारी साध संगत जी, कहते हैं चौरासी, चौरासी वो प्रक्रिया है, चौरासी लाख योनियाँ भोगने के उपरांत इंसान को ये मनुष्य का जन्म प्राप्त हुआ, यानी हीरा जन्म प्राप्त हुआ। तो आओ प्यारी साध संगत जी, अब हमें वननेस तो कह दिया एकत्व, लेकिन एकत्व के लिए सदगुरु की, समय के सदगुरु की जरूरत पड़ती है। तो आज समय का सदगुरु माता सुदीक्षा सविंदर हरदेव सिंह जी महाराज इस परमात्मा का दीदार, इसका रियलाइजेशन, इसका जो दीदार करा रही हैं, इससे इंट्रोडक्शन करा रही हैं, इसका आत्म साक्षात करा रही हैं। तो समय रहते हुए अपने अहम को त्यागते हुए तत्ववेता संत हैं, तत्ववेता समय की सदगुरु हैं, समय की मालिक हैं, तो इनके चरणों में नतमस्तक हो जाएं तो वास्तव में हमें इस इटरनल पावर के दर्शन हो जाएंगे। और जब दर्शन हो जाएंगे तो प्यारी साध संगत जी कि आग लगी आकाश में झरझर गिरे अंगार, अरे संत ना होते इस जग अंदर तो जल मरता संसार। आओ प्यारी साध संगत जी, यदि आज आकाश में किस प्रकार की आग लगी हुई है, यानी वातावरण में चहु और जाति की, पाति की, सांप्रदायिकता की, भाषावादिता की, क्षेत्रवादिता की, ये चहु और आग ही तो लगी हुई है। यदि संत ना होते इस जग अंदर तो जल मरता संसार। ये जो वाणी की आग लगी हुई है, ये जो मेरा रब बड़ा है, मेरा पैगंबर बड़ा है, मेरा पीर बड़ा है, मैं मेरी में फंस करके इंसान उलझ गया और बांसों के सम जैसे रगड़ रगड़ के आपस में जल गया। जैसे बांस आपस में रगड़ते हैं, हवा चलती है और जल के आग लग जाती है, ऐसे ये इंसान का हाल हो रहा, आज संसार का हो रहा हाल हो रहा संत महात्माओं। तो आओ हमें इन चीज़ों से सारे से बचते हुए परमात्मा का गुणगान गाना है और इसी की रजा में राजी रहते हुए हुए एक रस हो जाना है, हमें इसमें विलीन हो जाना है। तो प्यारी साध संगत जी, अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सपोर्ट और प्यार से कहिए Dhan Nirankar ji.